आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में हम रासायनिक सूत्र लिखना, Writing Chemical Formulae, इसका अध्ययन करेंगे। किसी यौगिक का रासायनिक सूत्र, केमिकल फॉर्मूला, उसके संघटक का प्रतीकात्मक निरूपण होता है। हम किसी भी यौगिक के रासायनिक सूत्र सरलतापूर्वक लिख सकते हैं, लेकिन हमें इसके लिए तत्वों के प्रतीक, सिंबल्स एवं उनकी संयोजन क्षमताएं, कंबाइनिंग कैपेसिटी ज्ञात होनी चाहिए। हम तत्वों के प्रतीकों, सिंबल्स का अध्ययन कर चुके हैं। आइए अब हम तत्वों की संयोजन क्षमता, कंबाइनिंग कैपेसिटी के बारे में जानें। किसी भी तत्व की संयोजन क्षमता, कंबाइनिंग कैपेसिटी, उसकी संयोजकता, वैलेंसी कहलाती है। हम किसी एक तत्व के परमाणु दूसरे तत्व के परमाणुओं के साथ किस प्रकार से संयुक्त होकर एक रासायनिक यौगिक का निर्माण करते हैं, इसे संयोजकता, वैलेंसी का उपयोग करके ज्ञात कर सकते हैं। आइए संयोजकता, वैलेंसी को हम एक उदाहरण द्वारा समझें। कल्पना कीजिए, यदि एक ऑक्टोपस को कुछ मानवों को इस प्रकार पकड़ना है कि उसकी आठ भुजाएं मानवों की दोनों भुजाओं के साथ प्रयुक्त हो जाएं, तो ऑक्टोपस कितने मानवों को पकड़ सकता है? यदि हम ऑक्टोपस को O तथा मानव को H के प्रतीकों से निरूपित करें, तो क्या आप इस संयोजन के लिए सूत्र लिख सकते हैं? ऑक्टोपस चार मानवों को पकड़ सकता है, इसलिए हम इसके सूत्र को O H four के रूप में लिख सकते हैं, जहां चार ऑक्टोपस द्वारा पकड़े गए मानवों की संख्या को प्रदर्शित करता है। यहां आप कुछ सरल एवं बहुपरमाणुक आयनों की संयोजकताएं देख सकते हैं। आइए अब हम रासायनिक सूत्र, केमिकल फॉर्मूले लिखने के नियमों को देखें। एक, आयन की संयोजकता, वैलेंसी अथवा आवेश, चार्ज संतुलित होना चाहिए। उदाहरणतः हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यौगिक का सूत्र है H C L, जहां हाइड्रोजन H plus तथा क्लोरीन Cl minus दोनों की संयोजकता एक एक हैं, जो इस सूत्र में संतुलित हैं।
दो, जब एक यौगिक किसी धातु एवं अधातु के संयोग से निर्मित होता है तो धातु के नाम अथवा उसके प्रतीक को रासायनिक सूत्र में पहले लिखते हैं। उदाहरणतः कॉपर ऑक्साइड C U O, जहां ऑक्सीजन O अधातु है, इसलिए उसे हम दाईं तरफ लिखते हैं और कॉपर C U धातु है, इसलिए हम इसे बाईं तरफ लिखते हैं। तीन, बहुपरमाणुक आयनों द्वारा निर्मित यौगिकों में आयन को पहले कोष्टक में रखते हैं, तत्पश्चात अनुपातों को दर्शाने वाली संख्या को लिखते हैं। उदाहरणतः अमोनियम सल्फेट का सूत्र है N H four two S O four. यहां बहुपरमाणुक ion ammonium N H four plus की संख्या दो है, इसलिए हम इसे कोष्टक में लिखते हैं। ठीक इसी तरह यदि बहुपरमाणुक आयन की संख्या एक हो, जैसे sodium hydroxide N A O H, तो कोष्टक की आवश्यकता नहीं होती है। आइए अब हम विभिन्न तरह के यौगिकों के सूत्र लिखने का अभ्यास करें। प्रथम हम सरल यौगिकों के सूत्र लिखने के कुछ उदाहरण देखेंगे। दो भिन्न भिन्न तत्वों से निर्मित सरलतम यौगिकों को द्विअंगी यौगिक बाइनरी कंपाउंड कहते हैं। उदाहरण के लिए हाइड्रोजन सल्फाइड जैसे आणविक यौगिकों के सूत्र लिखते समय हम पहले संघटक तत्वों हाइड्रोजन एवं सल्फाइड के प्रतीक H और S लिखकर उनकी संयोजकताएं एक एवं दो लिखते हैं। तत्पश्चात संयोजित परमाणुओं की संयोजकताओं को क्रॉस क्रॉसओवर करके इस तरह से H two S अणु सूत्र लिखते हैं। लेकिन यदि यौगिक भिन्न भिन्न तत्वों के आयनों से बना हो तो हम इसका सूत्र कैसे लिखेंगे? आइए इसे एक उदाहरण द्वारा समझें। मैग्नीशियम क्लोराइड यौगिक magnesium M G two plus एवं क्लोराइड C L minus आयनों के संयोजन से बनता है। इसका सूत्र ज्ञात करने के लिए पहले हम धनायन मैग्नीशियम का संकेत M G two plus लिखते हैं। इसके पश्चात ऋणायन क्लोराइड C L minus लिखते हैं। तत्पश्चात इनके आवेशों को हम आड़ा तिरछा करके हम सूत्र M G C L two प्राप्त करते हैं।
इस प्रकार हम देख सकते हैं कि मैग्नीशियम क्लोराइड के अणु M G C L two में दो chloride ion C L minus प्रत्येक magnesium ion M G two plus के लिए होते हैं। ध्यान देने योग्य है कि इस प्रकार के सूत्र में आयनों के आवेशों को नहीं दर्शाया जाता है। आइए अब हम बहुपरमाणुक आयनों वाले यौगिक के सूत्र लिखने के कुछ उदाहरण देखें। जब बहुपरमाणुक आयन वाले यौगिक में एक ही आयन विद्यमान हो तो हम कोष्टक का उपयोग नहीं करते। उदाहरणतः सोडियम कार्बोनेट में एक परमाणु वाले sodium ion Na plus के दो आयन तथा बहुपरमाणुक carbonate ion C O three two minus का एक ही आयन विद्यमान है, इसलिए इसके सूत्र N A two C O three में बहुपरमाणु carbonate C O three two minus ion को हमने कोष्टक में नहीं लिखा है। जब सूत्र में एक ही आयन के दो या दो से अधिक आयन होते हैं तो हम उनके लिए कोष्टक का उपयोग करते हैं। जैसे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र कोष्टक के साथ C A O H two है, न कि यूं ही C A O H two. यहां O H को कोष्टक में लिखकर पादांक दो लगाते हैं, जो ये निर्दिष्ट करता है कि एक कैल्शियम परमाणु के साथ दो हाइड्रोक्सिल समूह जुड़े हैं। इस वीडियो में हमने रासायनिक सूत्र लिखना, Writing Chemical Formulae सीखा। अगले वीडियो में हम आणविक द्रव्यमान एवं मोल संकल्पना, molecular mass and mole concept का अध्ययन करेंगे।